तो Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं Hybrid Inheritance. तो Hybrid Inheritance भी Java में सपोर्टेड नहीं होता है। क्यों? क्योंकि hybrid inheritance is the combination of hierarchical plus multiple inheritance. तो हायरार्किकल का तो आपका चल जाएगा, लेकिन चूंकि मल्टीपल भी ये इंक्लूड करता है और जो कि सपोर्टेड नहीं है Java के थ्रू, तो इसीलिए hybrid भी यहाँ पे सपोर्टेड नहीं होता है। फिर से समझते हैं, हायरार्किकल मैंने क्या बताया, कॉम्बिनेशन ऑफ हायरार्किकल और मल्टीपल inheritance. तो हायरार्किकल में तो ये हो जाएगा पेरेंट का दो चाइल्ड, जो कि हायरार्किकल में हमने देखा हुआ है। लेकिन यहाँ पे यदि दो चाइल्ड का मतलब दो पेरेंट हो गया यहाँ पे आपस में, एक चाइल्ड यदि उसका होता है तो ये सपोर्टेड नहीं होता है Java में। तो इसके लिए कोड तो आप लिख लोगे parent child one and child two के लिए, लेकिन जैसे ही आप ये लिखोगे तो वो आपको एरर देना स्टार्ट कर देगा, जो कि हमने लास्ट टाइम देखा भी था। तो इसको हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। ये यदि याद हो तो हमने किया हुआ था लास्ट टाइम। इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे फिर से ले लेता हूँ अलग से क्लासेस। तो यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं क्लास, तो यहाँ पे कर लेते हैं hybrid inheritance, public static void main finish. Class एक पेरेंट के दो class, more than one child class हो सकते हैं। तो यहाँ पे सपोज ले लिया पेरेंट, और पेरेंट का यहाँ पे सिंपली ले लिया स्ट्रिंग नेम, और एक मेथड बना लेते हैं वॉइड ईट का, curly bracket enter S Y S O control space, यहाँ पे कर लिया ईटिंग। ऑल राइट, इसी को यहाँ से कॉपी किया, कंट्रोल we, class यहाँ पे ले लेते हैं चाइल्ड वन, एक्सटेंड करेगा तो एक्सटेंड्स पेरेंट, और इसमें स्ट्रिंग हटा लेते हैं, इसको कर लेते हैं वॉइड प्ले, इसमें कर लिया प्लेइंग। अभी हमारा चल रहा है हायरार्किकल, तो चाइल्ड वन जो है पेरेंट को एक्सेस कर लेगा, चाइल्ड टू भी एक्सेस कर लेगा। तो चाइल्ड टू के लिए यहाँ पे बना लेते हैं वॉक, और ये कर लेते हैं वॉकिंग। तो यहाँ पे हमारा हायरार्किकल बन गया। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, मल्टीपल वाला कंडीशन लेते हैं। तो मल्टीपल में क्या था, ये दो पेरेंट क्लास का रोल प्ले करेगा और एक हम लोग ले लेते हैं इसका चाइल्ड। तो सपोज हमने ले लिया class child three extends child one comma child two, curly bracket enter, okay. और यहाँ पे हमने कर लिया वॉइड, इसमें कुछ भी कर लेते हैं, इसमें सपोज कर लिया रीड, तो रीड में सपोज कर लिया S Y S O control space यहाँ पे कर लिया रीडिंग। अब देख सकते हो एरर देना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि मैंने क्या बताया था कि multiple inheritance is not supported by Java. तो यहाँ पे ये अपने आप में एरर दे दिया, सिंटेक्स एरर ऑन टोकन्स, ठीक है, क्योंकि multiple inheritance is not supported by Java. तो यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट भी बना लोगे तो कोई फायदा नहीं मिलने वाला। ऑलराइट, यहाँ पे आप चाहो तो चाइल्ड वन चाइल्ड टू का ऑब्जेक्ट बना सकते हो, लेकिन चाइल्ड थ्री का चूंकि यहाँ पे एरर दे रहा है तो कंपाइल टाइम में ही आपको वो एरर दे देगा। तो मैंने आपको बता भी रखा है मल्टीपल inheritance में। तो यहाँ पे अलग से कोड करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। यहाँ पे आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये सपोर्टेड होता ही नहीं है। न्यू यहाँ पे सपोज कर लोगे चाइल्ड थ्री तो ये एक्सेस होगा ही नहीं। सी डॉट सपोज यहाँ पे कर लिया ईट, तो ईट करने से भी यहाँ पे आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। यहाँ पे प्ले कर सकते हो, क्योंकि ये चाइल्ड थ्री जो है वो चाइल्ड वन एंड चाइल्ड टू को एक्सेस करेगा ना, तो यहाँ पे यदि आप रन करोगे तो वो आपको एरर देगा, Java एप्लीकेशन प्रोसीड। तो, तो यहाँ पे दे सकते हो, ये आपको कंपाइल टाइम एरर दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे Java में तीन inheritance सपोर्ट होता है, सिंगल लेवल, मल्टी लेवल और हायरार्किकल। मल्टीपल के लिए आप इंटरफेस यूज कर लेते हो, तो वो भी हम लोग देखेंगे आने वाले वीडियो में। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.